O.M.R. Sheet या स्कैनेबल शीट भरते समय आप कृपया सावधानी बरतें और ये देखिए, इस वीडियो में हम बताएँगे कि आप कौन-कौन सी गलतियों से आप बच सकते हैं। आप थोड़ी सी सावधानी करके, जिससे आपके छः महीने और एक साल की जो परीक्षा की तैयारी की मेहनत होती है वो आपकी बेकार ना हो। तो हम इस वीडियो में बताएँगे कि कैसे आप उससे बच सकते हैं। और आइए देखते हैं common mistake done while filling OMR sheet या स्कैनेबल अटेंडेंस शीट लिस्ट। तो O.M.R. Sheet या स्कैनेबल अटेंडेंस शीट भरते समय ना करें ये सामान्य गलतियाँ। ये आपकी O.M.R. Sheet है, दे ब्लैंक शीट है, देखिए प्रॉपर ब्लैंक शीट है और इसमें पूरी तरह लिखा हुआ है, जहां जहां आपको फिल करना है वो पूरा स्पष्ट लिखा हुआ है। जैसे कि यहाँ पर सेंटर फिल करना है, सब्जेक्ट फिट करना है, फिर बुकलेट सीरीज डालनी है, विषय कोड डालना है, फिर आपके रोल नंबर डालने हैं और नीचे आ जाएगी आपकी आंसर की, मतलब आंसर शीट। अब गलतियां लोग कहाँ पे करते हैं वो देखते हैं। देखिए सबसे पहले कैंडिडेट ने ये गलती की है कि उसने जो ए यहाँ पर भरना था उसकी बुकलेट सीरीज ए थी, उसने ऊपर तो ए लिखा, लेकिन जब नीचे उसने जब बबल फिल करना था तो उसने ए की जगह सी को फिल किया। और अगर ऐसा आप कोई भी करते हैं कि आपने अगर ऊपर जो लिखा है और आपने गलत फिल किया नीचे बबल को, तो आपकी O M R sheet check नहीं होगी। सही है कि आप जिस जो ऊपर फिल करें, यानी कि जो हेड में फिल करें, उसी को आप बबल में भी फिल करें, तब आपका करेक्ट माना जाएगा और आपकी O.M.R. चेक होगी। दूसरा है कि encoding booklet series by candidate, यानी कि सीरीज ए, अगर आपने O.M.R. Sheet में ब्लैंक छोड़ दिया ऊपर, तब भी आपकी O.M.R. Sheet नहीं चेक होगी और ये गलत है। ऐसा आप बिल्कुल ना करें कि आपकी परीक्षा पर पानी फिर जाए। दूसरा है कि इनकोडिंग सब्जेक्ट कोड और रोल नंबर को आपको ध्यान से भरना चाहिए। जैसा उसमें लिखा हुआ है नीचे उसी बबल के बबल में जो नंबर लिखे हुए हैं उसी को कोड करके बिल्कुल अच्छी तरह से ब्लैंक से भरें। जैसे कि इसमें लिखा हुआ है कि इसने विषय कोड जीरो टू डाला है, तो जीरो तो इसने सही भरा, लेकिन टू भरते समय इसने एक वाले कॉलम में भर दिया है, जो वन वाला कॉलम था उसमें भर दिया है, जबकि उसके नीचे था टू वाला कॉलम। इसी तरह इसने रोल नंबर भी देख लीजिए आप, इसने पहले इसे अंकों को देखा, फिर उसी सीरियल में एक ही लाइन में सारे अंकों को भर दिया, जबकि ऐसा करना नहीं था। सही क्रम ये था कि ऐसे इस क्रम इस तरह से भरता कि जीरो और टू को टू की लाइन में भरता, फिर ऊपर से देख लेता, एक ही लाइन में मतलब ये पूरी लाइन में एक ही अंकों को भरना है। तो जैसे कि यहाँ ज़ीरो लिखा है तो ज़ीरो यहाँ भरना चाहिए था, आठ, एट यहाँ पर, फिर वन वन, फोर फोर, इस तरह से भरेंगे तभी आपकी ओ एम आर सीट सही होगी और वो चेक होगी। अगला है कि आप इसकी जो जहाँ पर मार्किंग प्रतिबंधित है, प्रोहिबिटेड एरिया है, वहाँ पर आपको बिल्कुल भी कोई निशान नहीं लगाना चाहिए, वहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी O M R sheet check नहीं होगी। देखिए जैसे कि इसमें कैंडिडेट ने क्या लिखा, जय श्री राम, ओम या जय माता दी, अगर ऐसा कुछ भी आप लिखते हैं, राइट, लेफ्ट और बॉटम तीनों स्थानों पर आपको कुछ नहीं लिखना चाहिए, सेम टू सेम ब्लैंक रख देना चाहिए। केवल जहां पर गोलाकार आकृतियां हैं ब्लैंक वाली, वहां पर ही आपको लिखना है। अगला है कि आप अगर अपने आंसर जब कोड कर रहे होते हैं तो आंसर को प्रॉपर पूरी तरह से आपको कोड करना है। अगर आप बबलिंग को आधा अधूरा कोड करेंगे तब ये आपके आंसर नहीं माने जाएंगे और ये आपकी ओ एम आर हो सकता है कि चेक ना हो। इसलिए प्राय पूरी के पूरे और जो बबलिंग होता है उसको पूरी तरह से ब्लैंक करना चाहिए, पूरी तरह से गोला करना चाहिए। आगे है कि जो इनकोडिंग देखिए जिस तरह से आपको किया जाता है, ये पूरी की पूरी तरह से आपको इसको ब्लैंक करना है जैसे कि इसमें किया गया है, तभी आपकी ओ एम आर सीट चेक होगी। सही क्रम यही होता है। उसके बाद दूसरा और ध्यान देने वाली बात ये होती है कि उसमें आप जब पेपर शुरू होता है उसकी थोड़ी देर बाद आपका स्कैनेबल अटेंडेंस लिस्ट आती है, जिसमें आपका नाम, आपकी फोटो, रोल नंबर, ये सारी चीज़ें लिखी होती हैं। उसको आपको प्रॉपर ध्यान से भरना चाहिए। जैसे कि इसमें देखिए गलत कैंडिडेट ने गलत तरीके से भरा और अपना तो किया ही गलत, दूसरे का भी गलत कर देते हैं। जैसे कि इसमें देखिए उम्मीदवार के हस्ताक्षर करने थे यहाँ पर, भाई ने अगले चल करके दूसरे की जो हस्ताक्षर कॉलम था उसमें इसने साइन कर दिए, तो अपना गलत किया और साथ में दूसरे का भी गलत कर दिया। वो इसी तरह इसने भी जो खुशी पांडे नाम की थी लड़की, इसने अपने जो ये ब्लैंक अपना हस्ताक्षर का कॉलम था उसकी जगह हट करके ये दूसरे के कॉलम में भर दिया और खुद जो है अपना हस्ताक्षर गलत किया, अपना अटेंडेंस लिस्ट गलत की, साथ में दूसरे की भी गलत कर दी। तो ऐसा आप बिल्कुल ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो ये आपकी जो आप एक साल, डेढ़ साल, छः महीने जो भी आप परीक्षा की तैयारी करते हैं, एक छोटी सी भी गलती आपकी उन सभी तैयारियों पर पानी फेर सकती है। धन्यवाद।